मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. Police constable Prakash Borse की हत्या से इलाके में सन्नाटा फैल गया है. Police Constable की हत्या किसी और ने नहीं बल्कि उसकी बीवी ज्योति बोरसे और बेटी भाग्यश्री पवार ने घरेलू विवाद में कर दिया है. हत्या करने के बाद इन दोनों मां बेटियों ने शव को घर में रख के करीब 4 घंटे तक घर का दरवाजा बंद रखा. हालांकि पुलिस ने इन दोनों मां बेटी को गिरफ्तार कर लिया है. Police Constable प्रकाश बोरसे Kalyan पूर्व कोलसेवाड़ी पावशे नगर में अपने परिवार के साथ रहते थे और ड्यूटी मुंबई के कुर्ला इलाके के एक पुलिस स्टेशन में करते थे. बताया जा रहा है कि बेटी भाग्यश्री की शादी 3 साल पहले हुई थी, जो अपने पति से खुश नहीं थी, इसलिए वो अपने पति के साथ न रहते हुए पिता प्रकाश बोरसे और मां ज्योति बोरसे के साथ ही रहती थी और इसी वजह से इनमें आपस में ही झगड़े हुआ करते थे. गुरुवार की शाम में प्रकाश ड्यूटी से वापस लौटा और रात करीब 8 बजे इनमें फिर से विवाद शुरू हो गया और इसी दौरान बेटी और बीवी ने कांस्टेबल प्रकाश के सर पर खलबट्टे से हमला कर दिया और मौके पर ही इस कांस्टेबल की मौत हो गई. करीब 4 घंटे तक ये दोनों मां बेटी ने शव को घर में ही रखकर दरवाजा बंद रखा. हालांकि काफी देर दरवाजा बंद होने की वजह से आसपास के लोगों ने किसी तरह से इसकी जानकारी पुलिस को दी और मौके पर पहुंची पुलिस ने किसी तरह से दरवाजा खुलवाया और मां बेटी को गिरफ्तार कर लिया है.
प्रकाश बोरसे नाम के पुलिस कर्मचारी मुंबई पुलिस के कुर्ला पुलिस थाने में कार्यरत थे। वो उनकी पत्नी और बच्चों के साथ नाना पावशे चौक कोलसेवाड़ी यहीं पे खुद के घर में रहते थे। कल वो पुलिस स्टेशन से ड्यूटी करके करीबन 7 बजे घर पे आए थे। घर में उनकी पत्नी ज्योति बोरसे और उनकी शादी हुई लड़की भाग्यश्री योगेश पवार दोनों थी। और उनकी भाग्यश्री पवार जो लड़की है उसकी शादी हुई है, लेकिन वो अभी ससुराल में नहीं रहती है, वो माँ बाप के साथ यहीं पे रहती है। उसके वजह से उनके घर में हमेशा झगड़ा होता था। कल भी रात को 7 साढ़े 7 बजे के करीबन उनके घर में झगड़ा हुआ। झगड़े में बोरसे की पत्नी ज्योति बोरसे उन्होंने और उनकी लड़की भाग्यश्री योगेश पवार उन्होंने घर में जो खलबत्ता रहता है लोखंड का, उससे उनके सर पे मारा जोर से, उसके वजह से उनकी हत्या हो गई।
वो हत्या का मामला पुलिस थाने में दर्ज हुआ है। उसमें ज्योति बोरसे और उनकी लड़की भाग्यश्री योगेश पवार, वो दोनों को इस पुलिस ने हिरासत में लिया है। अभी थोड़ी देर के बाद उनको कोर्ट में पेश किया जाएगा और आगे की ये हत्या का मामले का इंक्वायरी जांच कोलसेवाड़ी पुलिस तरफ से चालू है।